हमें लगता है इंसान को सीखते रहना चाहिए सीखने से ही समझ बढ़ती है और समझ बढ़ती है तो लोगों को समझाने का कॉंपिटिस भी बढ़ता है मेरा नाम प्यारे लाल है मैं लखनों में प्रिंटिंग कॉंड़क्टर का काम करता हूँ बच्पन से हमें ड्राइब बनाने का बहुत अप्था कुछ घर में गरीबी के कारण जो है हमारा स्कूल छूड़ गया और रंगों से हमारी दोस्ती छूड़ गई हमारे मामाजी लुद्यानों में प्रिंटिंग का काम करते थे तो एक दिन हमसे बोले कि प्यारे मेरे साथ चलो गए मेराजी हो गया कोहां से हमारा प्रिंटिंग का सफर सुरू हो गया हमने सुर्माज से काम सेखने पर बहुत ध्यान दिया प्रिंटिंग काम की हमने सारी बारी क्या सीखी हमेशा हमने ये चाहा कि हमारे पास सारी प्रोब्लम का स्लेशन हो क्लाइन को कई दे सा सम्झाने का मे प्रिंटिंग काम में तो हम माश्टर हो गए थे। लेकिन जब लकड़ी का काम करते थे तो वो हम फिरिसिंग नहीं हिला पाते थे। फिर लोगों ने बताया कि प्यों के जगा इंपूरिय इस्तेमाल करोगे तो ही वेश्ट फिरिसिंग मिलेगी। लग्जरी उच प्रिंटिंग के काम में काफी टाइम लगता है, काफी मेहनत होती है, और ये महनदा भी होता है लेकिन हम इसे करना चाहते थे, ताकि हम अपने क्लाइन को अपना हेंडर पसंद दे पाए हमने कंपनी के बता हुए प्रिंटिंग के प्रोसेस को अच्छे से समझा, जैसे कंप्रेसर के प्रेसर को सठीक रखना, हर एक कोटिंग पर रेंगमाल लगाना या सुखने के लिए प्रयाप्त समय देना तो कला पूरी तरीके से निखलके नहीं आती, इसलिए हमने प्रिंटिंग में काम आने वाली मसीनियों को अच्छे से समझा और इस्तिमाल करना सुरू कर दिया जब क्लाइन कहता है कि आपके पैसे ज्यादा है तो हम उसकी फिरी में सेंप्लिक करवाते हैं और हम अपने उट्च की कित दिखाते हैं कि कैसे हमारे तरीके से पेंट की लाइब कई गुना बढ़ जाएगे आज हमारे पाल लखनों में काफी बड़े-बड़े लोग हमसे काम करवाते हैं मेरे माबाब जुटो तो एक सपना सा लगता है इतना सब हो गया है उन्होंने कभी रही सोचा था कि हम भी कभी पक्ते घर में रह पाएंगे बढ़ते रहने का नाम जिन्दगी है आज जो हम कर रहे हैं कल इससे बहतर करें इसी सोचने मुझको आगे बढ़ाया